इपिसड्य फिप स्टारिंग में दिखा जाता है लोटास को जो कि उस तैनल के अंडär है चाईय होती है अब जब है इसके बारे में सोचता हूं तो मुझे लगता है कि ब्हुचे स्वा छता लगी है कि दिन बार हमेशा एस खुपसूरत महिला उसे घिरा रहता है और फिर तभी दिखाते है लोटस को जो कि उसके तरफ मुड़ती है और केती है क्या बात है मेजस्टी आपकी नाक से खून क्यों भेरा है यह कुछ भी नहीं है बस क्या केते हैं मैंने उस लिडिल फिलेंग को थोड़ा यूज कर रहा था ना तो यह उसी का एफेक्ट है यह स सुनने का लोटस सोचती है लोटस की तरफ देख रही होती है और सोचती है मेजस्टी काफी ज़्यादा अजय बेट कर रहे हैं वह पहले ऐसे बिल्कुल नहीं थे वो क्यों बदल गए और फिर वह आगे सोचती है पहले मेजस्टी एकदम डराने धमकाने वाले थे और वह वनेन आर्मी आर्क मेजसर ते हैं और क्या कहते हैं डीमन हिस्टी के सफसे ज़्यादा इस्ट्रोंगेस आर्च में डीमन तर हें आर्श में कम दज़ए इangenद रहे हैं और वह आगे बोलती है वह आसानी से इस दुनिया में किसी को भी अपनी एफसलीट इस्रेंद के साथ मा बुका दे सकती है और वो बोलते है अभी इतनी बेखौब लग रही है उनकी आखे और बोलती है मुझे आश्चर है लिवा सब्ड़ हो और पिसल के पास जाता है और निकाल लेता है अब हुझ आया soll resonate यहांपर भी और यहां पर काफि सारे डॉकुमेंट्स भी है और धूसरी किताब यह ए डीमलोड आगे बोलता है इन सब को दिखने से ऐसा लगता है कि कार्ड इस इंसानों के साथ लेटर एक्चेंज किया करता है और यहाँ पर काफी सारे डॉकमेंट्स और दूसरे लेटर भी है और डीमलोड आगे बोलता है ऐसा लगता है कि कार्ड इसने इन सारे डॉकमेंट्स को यहां पर सबूत के तोर पर रखाए और यहां हर तरा की शेड़ी डील से और फिर आगे बोलता है यह वह सबूत है जिने कार्ड इसने यूमन फोर्स के उपर कंट्रोल करने के लिए रखा था डीमो लोड की बाते सुनके लोडस कहती है मेजेस्टी आपने जो केस किया है वो हमाई ले काफिया दा फायदमन हो सकता है लेकिन इन सारे जो डोकिमेंट से उनको अपने साथ कैसे ले जाएंगे यह तो बहुत सारे हैं लोडस की बास उनके डिमो लोड केता है लिडल वाइड तुम तो एक एलेमेंट लिस्ट भी होना और फिबो आगे बोलता है हाला कि जो मैन मेजिक लेते हैं न वो आग पृत्वी हवा और पानी है लेकिन कई सारे ऐसे इंट्रिगेर्ड स्पेल्स में यह जिनने मैन एलेमे के सोच रही होती है यह क्या है क्या यह एलेमेंटल मेजिक है लेकिन मैने इसे पहले ऐसा कभी नहीं देखा और अपने हाथ में पकड़ लेता है और फिर लोडस से कहता है चलो चलते हैं भार जाके अप लोग उनके फाइट देखेंगे लोडस उपर की तरफ शारा करते हु पर लिगां जाते हैं और टावर के बार आगे कुछ एसा देखते हैं कि वो भूज़ता शोक हो जाते हैं और फिर हमें भी तिखाए जाते हैं उन्हें इसा क्या देखा और फिर आपर देखना को मिलता है काड़ीज आ चुका है अपने पूरी टोली साथ यहां पर के बीच में आके एक बंदा जमिन पर आके धराम गिरता है और यह और कोई नहीं ब्लैक रहता है इसको ज़रूर रेडिस्टर ने टावर से नीचे फेक दिया होगा और यहां पर दिखाते हैं काड़िस ब्लैक को देखता है और कुछ सोचता है उससे पहले उसे एक आवाज आ रहता है दिखाते हैं रेडिस्टर उससे अपनी तरुषड़ा के पीछे की तरफ चला जाता है और पीछे की तरफ रेडिनिंग करके बोलता है यह किस तरह का क्रियेचर है और उस चीज ने मेरे डायरेक टटे को ब्लोक कर लिया और यहां पर दिखाते हैं काड़िस डेडि जो डिमा लोट रहता है वह बोलता है उस मोश्टर का पाव लेविल 22,000 से जादा है और वह एडोटर के करीब है और लोटास बड़ेती है वह बोलती है वह ने च्रवल तो नहीं लगता और वह इतना पावरफुल क्यों है और फिवह आगे बोलती है क्या काड़िस ने यह क करते हुए इन मोश्टर को बनाया हो और फिवह आगे बोलता है यह चीज़ जो उस अर्टिफेक्स से निकली है यह लोग बेल्कुल भी अच्छे नहीं लगते और यह हमारे लिए काफी एदा बुरी खबर है और फिर यहां पर दिखाते हैं रैड इस्टार को जो की पाउर नहीं होता है, और फिर यहां पर रैड इस्टार को दिखाते हैं जो कि सोच रहा होता है यह कमीने का बच्चा तो काफी सकते है और यह चीज़ आखिर हैं कि आगे बोलता है लुट छुं कर् Soo बोड किंग वार्या क्या मैं इस कमीने को भी काट आण सकता और रैड इ होते हैं और फिर यहां पर हमें दिखाया जाता है रेडिशा को जिसने उस मॉस्टर को काड़ास नहीं होता पर जमीन कंदर धसा दिया होता है और फिर यहां पर दिखाते हैं लोड़ास को जो कि कह रही होती है मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो बुड़ा इंसान इतना जादा स्ट्रोंग होगा और वो एक फॉर्मर किंग थाना और फी जो डिमलोड है वो सोचता है लगता है कि रेड अभी जीत रहा है लेकिन जो रेड रेड स्टार है वो कार्डिस के आदमियों से घिरा हुआ है क्या मैं उसे बचा भी सकता हूँ यहाँ पर दिखाते हैं दूसरे मोश्टर को जो कार्डिस के पास खड़ा हो रहता है और कार्डिस रहता है वो रेड स्टार से बोलता है हम पिछली बार काफी समय पहले मिलेते और आगे बोलता है तुम यहाँ एलवेन कैपिडल सिटी में क्यों हो अपना काम बताओ और जो पास तुम्हें मारने के लिए यहाँ पर हूँ यह सुने करता है अच्छा तुम मुझे मारना चाहते हो और तुम को यह जिगा कैसे मिली और तुम यहाँ आकेले हो पिर दिखाते हैं रेट स्टार काडिस से कहता है जबसे तुमने मुझे उस दिन फसाद या था लेडिल फ वुद में हुआ करता ता ह और किया तुम मुशनिती यहां पर। रखक्ता हो तो और क्या में उसे यहां पर प्रॉब्लम से बचा सकता हूं बचाнал और यहां पर रास्ता है और यहां और दिखाते हैं जो रॉडस visit 2015 पूरेसा की में उसके काती हैं इ varya वो दोलइंगल T سंते हैं इन लोगों को आसानी से नैंटा सकते हैं मनी-मन मैं आ Besides से कहता है लेडी अगर मैं यह कर सकता तो कर देता और आगे बोलता है अगर मैं इतने जादा वैड ट्रेन और वेपन के साथ खड़े उए इन सारे आदमियों को इतनी आसानी से मार सकता तो तो आपको क्या लगता है मैं डॉकिमेंट्स के लिए यहाँ पर इतना चुपते लेकिन उसे मानने से उसकी रेपूटेशन खराब नहीं होगी और फिर इंवेंटरी पॉकिट बनाई थी ना यह जल्दी खतम होने वाली है और फिर इससे क्या कहते हैं सारे डोकिमेंट्स भार निकल आएंगे तो हमें तुरंत यहां से जाना होगा और यह सुने का दोडस कहत कर थे हैं अभी है तो डॉल डऊटेस क्या होगा और सबस्क्राइब होगा और भी और c Что बोड़ा आज तुम घर चुक हो और बताता है जब तुम उस भाड़े के परसन से लड़ने में भोज़े तक विज़ेते ना तो जब भी मैंने तुम्हारे उपर अपना यह वाला मेजिक कास्ट कर दिया था और तुमने इसे नोडिस भी नहीं किया और फिर यहां पर दिखाए ना वो टावर के अंदर जाने लगता है और टावर के गेट के पास इजो कहें लोड और लोडस भी खड़े हुए रहते है और जब कारणि उनके पास से जा रहा होते हैं ना क्रोस करती हूए तब भी वो उनकी तरफ देखता है उसका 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 वहाँ पर ध्यान जाता है और वो वहाँ पर देखता है एकदम किरिपी लुक के साथ और ही पर अपना चोईये वाला एपिस ओड़े एंड हो जाता है